Hello Dosto, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों यहां पर यस बैंक में एक बार फिर से हमें बड़ी सी न्यूज़ आते देखने को मिल रही है, ठीक है। यहां पर अब एक प्रकार से अगर देखा जाए ना तो उसके जो सीईओ थे, ठीक है, प्रशांत कुमार, एमडी, इन्होंने सबने सब क्वार्टर फोर्थ के रिजल्ट को क्लियरिफिकेशन किया, लेकिन अभी जो तीन महीने का डाटा था वो और कुछ निकल के आ रहा है, ठीक है। तो हम उसको जस्टिफाई करने वाले हैं कि यस बैंक आगे ग्रोथ दिखा पाएगा या नहीं, ये आज खबर में पक्का हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो को फटाक से स्टार्ट कर लेते हैं। फटाक से स्टार्ट करने से पहले मैं यही बोलूँगा, आपने हमारे Profit guru चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए दोस्तों। वीडियो पसंद आ रहा वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों ऐप स्टॉक और Angel broking का लिंक दिया है, आप वहां पर जाइए, फ्री में demat account open करिए और हमारे साथ Nifty bank Nifty stock option में भरपूर ट्रेडिंग करिए। तो चलिए सबसे पहले हम यस बैंक का परफॉर्मेंस देखते हैं आज का। तो दोस्तों आप देख सकते हो जो यस बैंक का परफॉर्मेंस है आपको देखने को मिलेगा आज भी हल्की सी गिरावट के साथ बंद हुआ है तेरह रुपये पिचासी पैसे पे। प्रीवियस क्लोज तेरह रुपये नब्बे पैसे, स्टॉक ओपन होता है गैप अप, ठीक है, गैप गैप अप ओपनिंग होता है चौदह रुपये पे, हाई लगाता है चौदह रुपये पंद्रह पैसे और लो लगाता है तेरह रुपये अस्सी पैसे। देखा जाए तो काफ़ी अच्छा मूवमेंट हुआ। वॉल्यूम की कंडीशन देखें ये भी काफ़ी एक्टिव देखने की मिल रही है, लगभग साढ़े दस करोड़ के आसपास की क्वांटिटी यहाँ पर ट्रेड हुई आज। बावन बिक का हाई और बावन बिक का लो, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए then उसके साथ आज का डिलीवरी पैटर्न ये देखिए लगभग दोस्तों चालीस परसेंट का मान के चल सकते हो, तीन करोड़ अड़सठ लाख क्वांटिटी हमें क्या देखने को मिल रही है यहाँ पर डिलीवरी उठते हुए देखने को मिल रही है। तो ये जो इंट्राडे का डाटा है ये तो काफ़ी बेहतरीन है, खास करके अभी भी ट्रेडर्स इसमें बाइंग सेलिंग कर रहे हैं, ठीक है। डिलीवरी पैटर्न भी दोस्तों काफ़ी अच्छी जा रही है, ये तो हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है कि हमें इंप्रूवमेंट और देखने को मिल सकता है कि नहीं आगे ये देखते हैं। तो अब जो न्यूज़ है ना उसको कवर करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो फाइनेंशियल एक्सप्रेस की साइट के ऊपर मैंने आपको लाया हूं। ये न्यूज़ बताने से पहले मैं एक आपको अपडेट देता हूं कि इससे पहले जब मैंने आप लोगों को यस बैंक के बारे में अपडेट दिया था तो जो इनके प्रशांत कुमार थे, ठीक है, सीईओ, उन्होंने क्या अपडेट दिया था? उन्होंने यह अपडेट दिया था कि हमें लॉस हुआ है, वो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, हम मानते हैं लॉस हुआ है, हमारा एनपीए जो ग्रोथ है वो बढ़ के आया है। क्यों बढ़ के आया है? कुछ हमारा भी डिफ़ॉल्ट रहा है, ठीक है, कुछ गवर्नमेंट का भी रहा है। लेकिन आप देखेंगे कि जब से दो हज़ार बीस में जब इनके अंदर इस प्रकार से मतलब फ्रॉड हुआ था, ठीक है, तो जब पेंडेमिक अगर मान लीजिए पंद्रह दिन लेट आता ना तो हो सकता था कि यस बैंक पूरी तरीके से बंद हो सकता था, ये इसके सीईओ ने बोला है, ठीक है। पेंडेमिक पंद्रह दिन पहले आया तो ये समझिए कि यस बैंक की वहाँ पर क्या लॉटरी लगी हुई, तो जिसके कारण उसको आरबीआई का सपोर्ट मिला, दस हज़ार की लिक्विडिटी मिली, then उसके बाद सभी प्राइवेट बैंक गवर्नमेंट बैंकों का सपोर्ट मिला और यस बैंक आज यहाँ पर खड़ा हुआ है। अदरवाइज यस बैंक जब भी क्लोज हो जाता पूरी तरीके से, ठीक है। तो ये सीईओ की तरफ से बयान आया था रिजल्ट के बाद। लेकिन दोस्तों अब और कुछ चीज़ निकल के आ रही है। अब यहाँ पर क्या है, Yes bank share price under pressure Axis Bank FII cut stake quarter quarter fourth result अगर हम देखें disappoint fall 7.6 percent in April. अगर देखा जाए ना तो दोस्तों क्वार्टर फोर्थ रिजल्ट के बीच में ही, ठीक है, एक्सिस बैंक ने भी एक बड़ी सी क्वांटिटी यहाँ पर सेल की है, ठीक है, फॉरेन इन्वेस्टर ने भी यहाँ पर अपने स्टेक को कट किया है, तो जिसके कारण हमें स्टॉक में भी गिरावट देखने को मिली। तो हम यहाँ पर सबसे पहले अपडेट बता देता हूँ, चार मई को आप देख सकते हो दो बजे के आसपास का है, ठीक है। नीचे आपको बताता हूँ, आप यहाँ पर देखिए Yes Bank share price under server pressure after the heavy weight, ठीक है, हैवी वेट जो investor cut stake in the previous quarter, मतलब दोस्तों प्रीवियस क्वार्टर से लेके अभी तक, अब आप प्रीवियस क्वार्टर से लेके अभी तक, जब दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट पेश होते हैं और आप मार्च के, तो जनवरी फरवरी मार्च, मतलब तीन महीने के अंदर अंदर दोस्तों आप देख के चल सकते हो। सभी को पता था कि कंपनी का एनपीए बढ़ रहा है, ठीक है, क्यों? क्योंकि दोस्तों एक साल हो गया है, एक साल मतलब कोर्ट ने क्या कर दिया था, सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर बैन किया हुआ था क्या सभी गवर्नमेंट और प्राइवेट बैंकों को कि अपना एनपीए डिस्क्लोज नहीं करे। क्यों? क्योंकि जो मॉनिटरिंग पॉलिसी थी, ठीक है, जो लोन मॉनिटरिंग पॉलिसी थी जिस पे यहाँ पर लगाया गया था बैन कि यहाँ पर अभी आप किसी से भी वसूली नहीं कर सकते अपने लोन की, ठीक है। तो क्या हुआ था दोस्तों, वहाँ पर एनपीए सबका बढ़ चुका था, तो जिसके कारण यहाँ पर गवर्नमेंट ने बोल दिया था कि आप डिस्क्लोज नहीं करेंगे अपना एनपीए, लेकिन इस क्वार्टर में सबको करना पड़ा। तो आप देख सकते हो प्रीवियस क्वार्टर से लेके अभी तक and the company post disappointing fiscal fourth quarter result, मतलब दोस्तों ये वाला, ठीक है। Yes Bank stock fall 7.6% in the month, मतलब दोस्तों अप्रैल के महीने में करीबन 7.6% स्टॉक गिरा है। Further taken over 30% intraday yesterday after reporting net loss, मतलब दोस्तों 13% का इनको नेट लॉस हुआ है करीबन सैंतीस सौ सत्तासी करोड़ का जनवरी टू मार्च 2021। अगेन प्रॉफिट अगर आप देखें तो छब्बीस सौ उनतीस करोड़ को आता सेम पीरियड ईयर एगो, मतलब ठीक एक साल पहले। लेकिन दोस्तों साथ में कुछ बैड न्यूज़ भी आया है क्या, जैसे आप देखेंगे Axis Bank foreign portfolio investor जिसे हम एफपीआई के नाम से जानते हैं, एंड इंश्योरेंस कंपनी, मतलब जो बड़ी इंश्योरेंस कंपनी, उन्होंने भी cut their stake in Yes Bank, मतलब दोस्तों बड़ी-बड़ी कंपनियों ने अपना स्टेक यहाँ पर कट कर चुका है, उनको भी यहाँ पर फायदा नहीं दिखा। The January March quarter financial year 2020-2021। Today Yes Bank share price trading nearly 1% up, मतलब दोस्तों आज स्टॉक का प्राइस 1% अप था, लेकिन जैसे ये न्यूज़ आती है स्टॉक में गिरावट आ जाती है। तो ये चीज़ें हमें देखने को मिल रही है, ठीक है। कुछ नंबर्स भी आए हैं तो ये देखते हैं, जैसे कि देखिए यस बैंक का अगर देखें ना, वो सॉरी ये एक्सिस बैंक का, तो एक्सिस बैंक में साढ़े दस करोड़ शेयर यहाँ पर क्या किए हैं देखते हैं ड्यूरिंग द क्वार्टर, मतलब दोस्तों साढ़े दस करोड़ का स्टेक है ना यहाँ पर सेल किया है एक्सिस बैंक ने, has cut stake in Yes Bank. अगर देखें ना तो यस बैंक की, यस बैंक के अंदर कितने परसेंट की हिस्सेदारी थी यहाँ पर, ठीक है, तो करीबन one point nine six percent की यहाँ पर एक्सिस बैंक की हिस्सेदारी थी यस बैंक के अंदर। अब अगर हम आगे देखें, ठीक है, तो अभी भी एक्सिस बैंक के पास यस बैंक के उनचास दशमलव तेरह करोड़ शेयर यहाँ पर रखे हैं, मतलब हम पकड़ के मान सकते हैं सवा उनचास करोड़ शेयर यहाँ पर यस बैंक के, एक्सिस बैंक के पास रखे हैं। यस बैंक कितने शेयर होल्ड कर रहा था, साठ करोड़, ठीक है, पूरा स्टेक अगर देखें तो दो दशमलव तीन नौ परसेंट का रह रहा था, ठीक है, कब तक था, दिसंबर क्वार्टर तक, लेकिन अब वो मार्च क्वार्टर में कितना हो गया, शायद one point six, one point nine six percent का स्टेक यहाँ पर हो गया है, मतलब अब इतना बचा हुआ है। फिर उसके आगे क्या देखने को मिल रहा है, अब दोस्तों जैसे आगे State Bank of India, S B I, I C I C I bank, Bandhan bank and H D F C first bank है कीप their stake unchange, मतलब दोस्तों इन्होंने अपने स्टेक को कुछ भी छेड़खानी नहीं की है यस बैंक के अंदर। लेकिन दोस्तों अगर देखें according to share holder pattern of the public share holder, S B I continue hold thirty percent stake, ठीक है, आईसीआईसीआई बैंक लगभग चार परसेंट मान के चल सकते हो, चार परसेंट का स्टेक होल्ड कर रही है। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक अगर बात करें तो आईडीएफसी फर्स्ट आप देख सकते हो one point one five percent यहाँ पर होल्ड कर रही है। बंधन बैंक की अगर मैं बात करता हूँ तो वन पॉइंट टू जीरो परसेंट यहाँ पर स्टेक क्या होल्ड कर रही है। अब देखिए ये बड़ी सी कंपनियों ने क्या किया दोस्तों, अपना स्टेक कट किया, तो इनके अंदर भी कुछ ना कुछ जागेगा, हो सकता है ये भी अपना स्टेक कट करे, लेकिन ऐसा होना बिल्कुल भी नहीं चाहिए दोस्तों, ठीक है, ये उम्मीद हमें नहीं लगाना चाहिए। अब दोस्तों हम देखते हैं during the fourth quarter financial year 2021 foreign portfolio investor, जिसे हम एफपीआई के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, उनके वजह से तो दोस्तों यस बैंक में काफ़ी अभी पैसा बना हुआ था, ठीक है, एक लिक्विडिटी मान सकते हो, ठीक है। Stake in the private sector lender FPI, मतलब अभी जो हाल फिलहाल में करंट 2021 में जो होल्डिंग बची है मार्च क्वार्टर के बाद, वो बची है 344 करोड़ शेयर की, लगभग तेरह दशमलव सतहत्तर परसेंट की, ठीक है। इससे पहले कितनी हुआ करती थी दोस्तों, इससे पहले दोस्तों अगर आप देखेंगे तो लगभग पंद्रह दशमलव एक परसेंट का स्टेक यहाँ पर हुआ करता था, ठीक है। तो अगर देखा जाए ना तो यहाँ पर करीबन तीन करोड़ शेयर इन्होंने भी बेच दिए, ठीक है। तो पहले शेयर कितने हुआ करते थे लगभग देखे ना दोस्तों, सर, सॉरी दोस्तों तीन करोड़ नहीं ज़्यादा बेचे, क्योंकि पहले तीन करोड़ शेयर हुआ करते थे, तो अब यहाँ पर ज़्यादा शेयर यहाँ पर बेचे गए हैं, ठीक है। तो ये हमारे लिए सही एक प्रकार से देखें तो संकेत नहीं है दोस्तों। देन दोस्तों जैसे हमने एफपीआई का डाटा देखा, फिर उसके बाद इंश्योरेंस कंपनी का डाटा देखते हैं। तो जैसे आप देख सकते हो इंश्योरेंस कंपनी है रिडक्ट देन स्टेक। अभी हाल फिलहाल में इंश्योरेंस कंपनियों के पास कितना स्टेक है, 5.57% शेयर की मैं बात करता हूं तो एक सौ उनचालीस करोड़ शेयर है यहाँ पर, ठीक है। देन उसके बाद अगर हम देखें जनवरी मार्च क्वार्टर में ये आपको देखने को मिल रहा है, लेकिन अगर अक्टूबर और दिसंबर क्वार्टर की अगर बात करते हैं, अक्टूबर से दिसंबर क्वार्टर की, जब इंश्योरेंस कंपनी एक सौ बयालीस करोड़ शेयर यहाँ पर होल्ड कर रही थी लगभग पाँच दशमलव छः आठ परसेंट का स्टेक लेके, ठीक है। तो इंश्योरेंस कंपनी ने भी हल्की सी मान के चल सकते हो करीबन दो तीन करोड़ की यहाँ पर क्या अपनी पोजीशन कम की है। देन उसके बाद एक बड़ा सा नाम आ जाता है एल आई सी, ठीक है, ये आप देख सकते हो by L I C. L I C insurance corporation also with the scheme the keep their stake unchange. मतलब दोस्तों एल आई सी ने अपने स्टेक को अनचेंज किया है, ठीक है। उसके पास 4.99% का स्टेक होल्ड है, ठीक है, करीबन 125% का, मतलब 125 करोड़ क्वांटिटी का। तो आप देख सकते हो कौन कौन सी कंपनियों ने कितना कितना यहाँ पर अपना स्टेक कम किया। हम मान सकते हैं कि एल आई सी यहाँ पर अपना स्टेक कम नहीं करेगी, लेकिन दूसरी कंपनियां दोस्तों यहाँ पर अपना स्टेक है ना कम कर सकती है। जैसे बाकी ये प्राइवेट सेक्टर जो बैंक है ना, जैसे जिनका ये नाम दिया हुआ है, ये भी इनका परफॉर्मेंस देख के कर सकती है। तो दोस्तों यस बैंक के लिए ये एक प्रकार से अगर हम देखें ना तो बेकार न्यूज़ हमें देखने को मिल रही है। तो आप देख सकते हो दोस्तों स्टॉक में किस प्रकार से हमें परफॉर्मेंस और किस प्रकार से गिरावट देखने को मिल रही है। खैर जैसे भी अपडेट आता रहेगा आगे आप लोगों को देते रहेंगे। इन्वेस्टमेंट करना नहीं करना आप लोगों के ऊपर है, हमारे अगर ऊपर रहता है तो हम तो बिल्कुल भी मना कहेंगे कि यस बैंक में आप इन्वेस्टमेंट मत कर, करिए। अगर करना भी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों हज़ार क्वान्टिटी तक इन्वेस्टमेंट करना कि आपका चौदह पंद्रह हज़ार रुपये ही इन्वेस्टमेंट हो सके। हज़ार क्वान्टिटी के नीचे जितनी करना हो ना कर सकते, लेकिन उसके ऊपर एक भी क्वान्टिटी मत करिएगा, ठीक है। ये अपडेट है। अब ये अपडेट के साथ अब हम इस वीडियो को क्लोज करते हैं। वीडियो को क्लोज करते समय यही बोलेंगे, वीडियो पसंद आ तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि हम डेली बेसिस पे आप लोगों के लिए इंट्राडे की टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाते रहते हैं। Thank you दोस्तों।